ना ही मोमोज, ना ही समोसा और ना ही कचौरी। तो फिर क्या है ये चीज़? आप जो इसको नाम देना चाहें वो दे सकते हैं। और ये क्या बनाया है, कैसे बनाया है, तो चलिएगा हम वीडियो शुरू करते हैं और आपको हम बताएंगे हमने ये कैसे बनाया है। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ी खट्टी मीठी चटनी, हरी चटनी, खट्टी मीठी चटनी, दोनों चटनी इसके साथ बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त लगने वाली हैं। बस। अस्सलाम वालेकुम। तो चलिएगा ये नाश्ता बनाना शुरू करते हैं। तो ये आधी कटोरी सूजी ली है जो कि बारीक वाली है, आप मोटी सूजी भी ले सकते हो। और ये ली है एक कटोरी मैदा। इन दोनों चीज़ों को हम इस बाउल में पलट देंगे। और अब डालेंगे इसमें हाफ टी स्पून नमक, छोटा चम्मच ले लिया है हमने। और डाल देते हैं ये अजवाइन, इसको हाथ से थोड़ा मसल के डालेंगे। और अब डालेंगे इसमें एक चम्मच देसी घी, इससे टेस्ट भी अच्छा आएगा, करारी तो बनेंगी उसी के साथ साथ इसमें टेस्ट भी अच्छा आएगा। अब इसको हम हाथ से मसल देंगे, इसको मिक्स करेंगे इस तरीके से। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा उसके बाद डालेंगे इसमें पानी। हाथ में लेकर पानी डालना है, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको गूंदेंगे। एक अच्छा डो तैयार करना है हमें। जैसे ही अच्छे से मिक्स हो जाएगा, हल्का सा घी हाथ पे और लगाएंगे और इसको और थोड़ा स्मूथी बनाएंगे। अब आप देख सकते हैं आटा किस तरीके का हमने तैयार किया है। अब इसमें हमने सूजी डाली है, तो इसको हमें पाँच से दस मिनट के लिए इसको रेस्ट के लिए भी रखना है ताकि अच्छे से सूजी इसमें फूल जाए। तो इसको हम ऐसे तैयार करने के बाद में ढक के इसको रख देते हैं। चलिएगा अब इसको हम रख देंगे। आटा सेट हो गया है। अब इसकी हम लोइयां बनाएंगे। इसको हटा देते हैं। इसकी हमें इतनी छोटी छोटी लोइयां तैयार करना है। ये लोइयां बनाकर मैंने तैयार कर ली हैं। और अब देखते हैं इसमें जो अंदर चीज़ जाने वाली है वो क्या है, तो वो है ये अंडे। ये मैंने तीन अंडे लिए हैं पहले से। ये देखिएगा मैंने तीन अंडे फोड़ के तैयार कर लिए थे। अब इसमें डालेंगे कुछ मसाले। इसमें डाल देते हैं मिर्ची पाउडर, नमक, चाट मसाला। नमक मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले सकते हैं। धनिया, हरी मिर्ची।
इन सब चीज़ों के साथ इसको मिक्स कर लेते हैं। अंडे फेंट कर मैंने तैयार कर लिए हैं। अब इसको एक साइड हटाते हैं और लेते हैं अब ये लोइयाँ। एक लोई लेकर हम पहले इसको तैयार करेंगे। इसको हम बेल लेंगे। देखिएगा मैंने इतना बड़ा बेला है और इतना पतला। मेरी कटोरी का साइज़ ये है तो मैंने इसके हिसाब से बेला है। वैसे तो ये छोटे ही छोटे अच्छे लगते हैं और आप जितना बड़ा बनाना चाहो उसी हिसाब से बेल सकते हो। अब हमें क्या करना है, इसको इस तरीके से यहाँ दबा देना है लाकर, ऐसे यहाँ से फोल्ड करेंगे और ऐसे दबा देंगे। जैसे ही ये आधा फोल्ड हो हो जाएगा उसके बाद में हमने जो अंडे का घोल तैयार किया है उसको डाल देंगे इसके अंदर। अब ये देखिएगा इतना बचा है खुला हुआ, तो इसमें हम अंडे का घोल डालेंगे। अंडे का घोल डालने के लिए हमें बड़ा चम्मच लेना है। इसको एक बार और चला लेंगे ताकि नीचे मसाले ना हो और इसको इसमें डाल देंगे। बस इतना डालेंगे जिससे कि ये हम फोल्ड करें तो फोल्ड होने में दिक्कत ना आए। और इसको ऐसे फोल्ड कर लेंगे ऐसे। आप इस समय कटोरी को हटा भी सकते हो, इसके नीचे कोई प्लेट दूसरी रख सकते हो। वैसे तो ये देखिएगा ऐसे ही ठीक से तैयार हो रहा है। अब ऐसे तैयार करने के बाद में इसको ऊपर से बंद कर देंगे इस तरीके से, जैसे मोमोज तैयार करते हैं ना, ऐसे तैयार करेंगे। और सारे हमें एक कटोरी में ही तैयार करके ऐसे रखना है। कढ़ाई मैंने पहले से रख दी थी गैस पे और ये पानी काफ़ी अच्छा उबलने के बाद में ये देखिएगा मैंने गैस बंद कर दी थी, ये तैयार नहीं हो पाए थे। ये सारी कटोरियाँ इसमें रख देंगे। पहले इनको स्टीम करेंगे, उसके बाद में फ्राई करेंगे। पांचों कटोरियाँ मैंने रख दी हैं। गैस का फ्लेम एकदम आपको स्लो रखना है और इसको आप ढक देंगे। इसको पाँच से छः मिनट तक स्टीम करेंगे। पाँच मिनट तक स्टीम किया है और ये अच्छे से स्टीम हो चुके हैं। तो गैस को भी मैंने ऑफ कर दिया है। अब इनको फ्राई कर लेते हैं। रिफाइंड को तेज़ गरम कर लिया है। अब लेते हैं हम एक कटोरी उठाएंगे और चाकू लेंगे। वैसे तो मैंने एक चीज़ आपको बताना भूल गई थी, इस पे घी लगाया था, तो ये देखिएगा ये बिल्कुल वैसे ही मैंने जैसे इसको इस तरीके से हिलाया तो ये अलग ही हो गई। तो मैं इसको उठाऊंगी, ये देखिएगा नीचे से भी सही हो, कटोरी भी आप देख लीजिएगा। इसको डाल देंगे। सारी हमने अलग करके रख ली है।
ये हल्की सी एक साइड से सिक चुकी हैं तो इनको अब पलट देते हैं। गैस का फ्लेम एकदम स्लो रखना है जिससे कि ये खस्ता करारी सिके अंदर तक। अब हम आपको बता दें हमने इसमें घी डाला है, तो ये देखिएगा ये खुलने भी लगी हैं, इसकी परतें ये बिखरने लगे हैं। तो अब हम इसको निकाल लेंगे और ये एकदम क्रिस्पी और खस्ता बनके तैयार हुए हैं, ये देखिएगा। तो इनको निकाल लेते हैं।
इतना क्रिस्पी और खस्ता नाश्ता, मैं तो चाहती हूँ रोज़ पड़े ऐसे नाश्ते से वास्ता। ये देखिएगा। अब आप आपको चाहे छोटी मोटी भूख लगी हो और या बच्चों को कुछ नया खाने का मन हो तो आप इसको ज़रूर बनाइएगा और गरम गरम चाय के साथ गरम गरम ये ज़रूर बनाकर ज़रूर खाइएगा। तो ये सारे पीस एकदम बिखरने लगे हैं और ये देखिएगा इसमें से अंडा भी बाहर नहीं निकला है, बिल्कुल अच्छे से स्टीम करके हमने जो फ्राई किए हैं। ये देखें कैसी लगी मेरी वीडियो दोस्तों, आप ज़रूर बताइएगा। हम दिल्ली से जुड़ते हैं आपके साथ, आप कहां कहां से हमारे साथ जुड़ते हैं ये हमें कमेंट्स में आप ज़रूर बताइएगा। फिर मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।